bina dish से चलाना है आपको set top box, आपको अपने set top box को wireless set top box बनाना है। तो दोस्तों इस वीडियो में बताए गए जुगाड़ से आप अपने set top box को बना सकते हो wireless set top box. bina dish एंटीने के वायर लगाए आपका set top box signal खींचेगा और आपके set top box में सबसे ज़्यादा सिग्नल होएंगे। दोस्तों अब आप पा सकते हो full HD set top box हमारे यूट्यूब चैनल के जरिए। दोस्तों आपको सबसे पहले कमेंट करना है और सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करने वाले ही लकी भाग्यशाली सब्सक्राइबर को दिया जाएगा full HD set top box.
तो दोस्तों अभी आप देख सकते हो हमारे पास जो हमारा set top box है, सबसे पहले आप टीवी देखिए, टीवी अभी ऑन नहीं है। हमारा जो set top box है यहाँ पे आप देख सकते हैं ये चल रहा है। और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं एक कॉइल मैंने लगा रखा है अपने set top box में और इसी की कॉइल के माध्यम से हमारा set top box चलेगा। पीछे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं एंटीने वायर वाले वायर की जगह पे सिर्फ हमारे पास एक कॉइल लगा हुआ है। अब दोस्तों हमारे पास यहाँ पे सप्लाई है, आप लोग देख सकते हैं। और ये देखिए दोस्तों मैंने ये जो एडाप्टर है यहाँ पे, ये देखिए इस वायर को, ये वायर को हमें अपने एंटीने में लगाना है। तो दोस्तों अब देख सकते हैं वो आप लोग, ये जो हमारे पास सप्लाई वाला वायर है और ये जो एंटीने से आया हुआ वायर है, इस कनेक्टर के माध्यम से, ज्वाइंडर के माध्यम से हम इसको लगाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो सबसे पहले मैंने इसको इसमें लगा दिया। ये देखिए आप लोग, सबसे पहले मैंने इसको इसमें लगा दिया और उसके बाद से इसको इसमें लगा दिया। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो हमारे पास ये टीवी है और इस टीवी में दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं ये मैंने वायर को रख दिया। और अब आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास जो सिग्नल है, ये देख सकिए, देखिए आप लोग जो सिग्नल हमारे पास आ रहा है दोस्तों 74% और इसके पीछे आप लोग देख सकते हैं कुछ नहीं लगा हुआ है, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों हमारे पास जो हमारा एंटीना है और हमारा जो set top box है ये बिल्कुल wireless set top box बदल हो गया है। रिमोट से दोस्तों हम इसको बदलेंगे। सबसे पहले आप लोग यहाँ पे देखें, ये देखिए आप लोग, ठीक है, चैनल बदल के देख लेते हैं। ये देखिए आप लोग चैनल, ये आप लोग देख रहे हैं चैनल, ये देखिए, ये आप लोग देख सकते हैं चैनल्स हमारे पास बहुत सारे चल रहे हैं। और क्वालिटी, जो सिग्नल क्वालिटी है दोस्तों आप लोग देख सकते हो, एंटीने का वायर नहीं लगा हुआ है। आप लोगों को मैं एक बार ऐसे दिखा देता हूँ, आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों आप लोग देखो, सबसे पहले एंटीने से हमारे पास, ये एंटीने से हमारे पास वायर आया हुआ है, ये देखो। और ये वायर दोस्तों हमारे पास, ये देखो मैंने जोड़ा है, और ये हमारे पास कहाँ लगा है, ये देखो आप लोग, ये देखो बोर्ड में लगा हुआ है, ठीक है। और उसके बाद से यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, ये देखो आप लोग, सिग्नल जो हमारे पास है आ रहा है। लेकिन दोस्तों एक चीज़ और है, आपको जो एंटीने का कनेक्शन है, जो एंटीने का वायर है, आपको बहुत आ, मतलब बढ़िया रखना होगा। और यहाँ पे जो मैंने वायर घुमाया है, आप लोग देख सकते हैं ये वायर घुमाया है, इस वायर की जगह पे आप लोगों को आ, थोड़ा सा चौड़ा एंटीने टाइप का वायर लेना है। और आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं सिग्नल हाथ में रख रहा हूँ बॉक्स पे तो चला जा रहा है। और यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख लीजिए कुछ नहीं लगा हुआ है, ठीक है। सेटअप बॉक्स हम आप लोगों को उठा के भी दिखा देते हैं। सबसे पहले देखिए आप लोग, उठाया, सिग्नल चला गया। ये देखिए आप लोग, आप लोगों को दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, ये देखिए सिग्नल आ रहा है और जा रहा है। तो आपको अच्छी तरीके से इसे ये जो है इसको लगाना है, ठीक है। तो दोस्तों ये देख सकते हैं ये हमारे पास जो सेटअप बॉक्स में लगेगा। दोस्तों ये हमारे सेटअप बॉक्स में लगेगा और सेटअप बॉक्स में लगाने के लिए आपको कुछ इस प्रकार से इसको बना लेना है। ये है दोस्तों एंटीने का वायर है और एंटीने के वायर में दोस्तों आप देख सकते हैं कनेक्टर लगा हुआ है, कोजियल केबल कनेक्टर। और आपको इतना ही बड़ा एंटीने का वायर लेना है, उसको काट लेना है और उसके बाद से बीच का जो हिस्सा होगा इसको रखना है, बाकी सब छील देना है। और यहाँ पे महीन महीन बालनुमा तार होते हैं, वो तार इस पे चिपके ना, ये बात आप ध्यान रखिएगा। तो और उसके बाद से दोस्तों इसको अपने सेटअप बॉक्स में आप लगा देंगे, आपका सेटअप बॉक्स आपके एंटीने के सिग्नल को खींचेगा। अब एंटीने में कौन सा जुगाड़ आपको लगाना है ये मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ और किस प्रकार से लगाना है। तो दोस्तों अब आपको dish antina लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों आ गया है अपने हाथ का बना हुआ एंटीना। अब इस एंटीने को सेटअप बॉक्स में घर के अंदर ही लगा लो और दोस्तों सभी टीवी चैनलों को आप देख सकते हो। पूरी जानकारी bina dish लगाए कैसे देखें दोस्तों tv channel, पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो को ध्यान से देखिएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको क्या-क्या ज़रूरत पड़ेगी इस चीज़ को मैंने आपको बता ही दिया कि ये आपके सेटअप बॉक्स में लगेगा। अब दोस्तों ठीक ऐसे ही आपको एंटीने का वायर इतना बड़ा लेना है, ये देख सकते हैं, और इसको दोस्तों कुछ इस प्रकार से छील लेना है। और यहाँ पे आपको पन्नी लगी हुई दिखेगी, इस पन्नी को दोस्तों आपको छुड़ा लेना है। देखिए ऐसी पन्नी होगी, ऐसी पन्नी को आपको छुड़ा देना है। और दोस्तों आपको कोई सा भी तार लेना है, हमारे पास ये तार अभी अवेलेबल है तो हम इस तार को इसमें लगाते हैं। लगाने के, के लिए क्यों लगाएंगे इसकी भी जानकारी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे।
ये देखिए दोस्तों, हमने इस वायर को यहाँ से काट दिया है और इसको हमने छील दिया है। ये दो वायर हो गए। अब दोस्तों इसको हम वाइट वाले वायर को हम बनाएंगे माइनस। ये देख लीजिए आप लोग, ध्यान से देख लीजिए आप लोग, इसको माइनस बनाएंगे और इसको हरे वाले को दोस्तों वायर को हम प्लस बनाने वाले हैं। अब दोस्तों इस हरे वाले वायर को हमें बीच में लगाना है सबसे ऊपर। आप यहाँ पे लाल भी ले सकते हैं, नीला भी ले सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे ये लग जाएगा और इसको पिलास के माध्यम से दोस्तों हमें अच्छी तरीके से मोड़ देना है, यानी कि हमें इसको अच्छी तरीके से मोड़ देना है। यहाँ पे देख सकते हैं, ये आप लोग देखिए, ये उतना बढ़िया मुड़ेगा नहीं, ठीक है। और इस पे आपको टेप लगा देना है, ठीक है। अब ये जो हमारा वायर है माइनस वाला वाइट, आपको यहाँ पे लगाना है। याद रखिएगा एक भी बाल इस पे जाके चिपके ना, मतलब जो तार है बाल नुमा, तो इसको हम यहाँ पे अच्छी तरीके से मोड़ देते हैं। ये देखिए, ये अच्छी तरीके से मोड़ दिया और ये यहाँ हो गया, ठीक है। और ये हमारा, हम, हमारे पास सेलो टेप है, इसके माध्यम से हम इसको चिपका देते हैं अच्छी तरीके से। तो यहाँ पे ये टेप है और टेप से अच्छी तरीके से हम इसको चिपका देंगे। ये दोस्तों यहाँ पे हमारे पास हो गया। अब दोस्तों अगला जो कदम हम उठाएंगे, हमारे पास एक कोई पुराना एडाप्टर लेंगे और उस एडाप्टर को हम कुछ इस प्रकार से लगाएंगे। अब दोस्तों ये देख सकते हैं, ये हमारे पास ये जो एडाप्टर है इसका ये कनेक्टर है, आ, ये पावर आउट करता है 12 वोल्ट तक। तो इसमें हम इस तार को जो माइनस वाला वाइट वाला तार है ऐसे लगाएंगे और जो ये वाला वायर है प्लस, यानी जिसको हमने हरे वाले को प्लस बनाया है, उसको दोस्तों इसके बीचों बीच में बड़े आराम से डाल देंगे। इसमें भी याद रखिएगा बाल नुमा वायर होता है वो चिपके ना। अब दोस्तों फिर वही काम करेंगे, सेलो टेप से हम इसको यहाँ पे चिपका देंगे। सेलो टेप से यहाँ पे आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ कैसे चिपका रहा हूँ, ये देखिए आप लोग। और अब मैं इसको लाइव प्रूफ के साथ यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। कट। तो दोस्तों हमारे पास ये मीटर है और इसमें हम इसका करंट चेक करेंगे कि आ रहा है या नहीं आ रहा है। दोस्तों यहाँ पे देखिए, हम यहाँ पे लगाते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हमारे पास जो जो हमारे पास करंट है वो अच्छी तरीके से आ रहा है। अब इसकी शॉर्टिंग भी हम यहीं से देख लेते हैं, ये शॉर्ट नहीं है। आप लोग देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से हमारे पास ये है लग गया है और ये शॉर्ट भी नहीं है। अच्छी तरीके से आप लोग देखिए इसे, ये देखिए ये कहीं से शॉर्ट नहीं है और ये अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है और मैंने जो ये जोड़ा था यही है। अब इसी को दोस्तों हम एंटीने में लगा देते हैं डायरेक्ट और उसके बाद से सेटअप बॉक्स में इसको लगा देते हैं, तो ये वायरलेस हमारा सेटअप बॉक्स हो जाता है। सेटअप बॉक्स आपके पास कोई सा भी हो, आराम से आप लगा के घर में अलग-अलग स्थानों पे सेटअप बॉक्स रख के आराम से आप टीवी देख सकते हैं।
तो दोस्तों ये देख सकते हैं हमारे हाथ में ये वायर है और एक बार और मैं आप लोगों को दिखाऊं, यहाँ पे ये देख सकते हैं। और ये देखिए दोस्तों ये वायर है हमारे पास, हाथों में हमारे वायर है और इस वायर को हम जितना दूर ले जाएंगे उतना ही हमारे पास जो सिग्नल है दोस्तों वो वीक होता रहेगा। आप लोग देखिए कुछ इस प्रकार से यहाँ पे देख रहे हो आप लोग, ये मैं आप लोगों को शायद कैमरे में दिख रहा हो या नहीं दिख रहा हो मेरा हाथ, ये आप टीवी में ही मेरा हाथ देख लीजिए, ठीक है। मेरा हाथ यहाँ पे है, ठीक है। और उसके बाद से दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं नो सिग्नल हो गया। और यहाँ पे दोस्तों आ, सिग्नल जो है आप चाहो तो एकदम बराबर आपको देखने को मिले तो दोस्तों मुश्किल सी चीज़ है। और इस चीज़ को मैंने यूट्यूब पे देखा था, बहुत सारे लोग इस टाइप की वीडियोज़ बना रहे थे, तो मैंने सोचा आप लोगों को जो सही इन्फॉर्मेशन है वो दूं। दोस्तों अगर आप खिलवाड़ करना चाहते हैं, टाइम आपके पास है, मनोरंजन करना चाहते हैं, तो इस जुगाड़ को आप लगा के आराम से मनोरंजन कर सकते हैं। दोस्तों हमारे पैर पे यहाँ पे ये देखिए ये है वायर और सिग्नल जो है फ्लैक्चुएट कर रहा है। ये देखिए मैंने यहाँ पे रखा और हमारे पास जो सिग्नल है ये देखिए आप लोग आ गया, ये देखिए। और ये देखिए मैंने हटा लिया और हमारे पास जो सिग्नल है वो चला गया। एकदम लाइव प्रूफ के साथ मैं दिखा रहा हूँ। ये देखिए मैंने रखा, सिग्नल आ गया और ये मैं हटा लिया, सिग्नल चला गया। तो कुल मिला जुला के कुल मिला जुला के दोस्तों यह एक खिलवाड़ है और इस खिलवाड़ को अगर आप करते हैं तो बहुत ही मज़ा आएगा। आप लोगों को दिखा सकते हैं कि हाँ हमारे पास wireless set top box है, वायरलेस तरीके से चल रहा है, लेकिन इसकी दूरी बड़ी लिमिटेड है। एक बात ध्यान रखिएगा, बहुत लिमिटेड इसकी दूरी है, मज़ा नहीं आने वाला है। लेकिन दोस्तों मज़ा उनको आएगा जो इस जुगाड़ को बना के दूसरों को से मज़े लेंगे। बाकी दोस्तों आपको वीडियो जाहिर सी बात है अच्छी लगी होगी, एक अच्छा कंटेंट आप लोगों को सामने मैंने परोसा। bina dish से ये सेटअप बॉक्स चल रहा है, आप लोग देख सकते हैं इस वाले एंटीने से। तो आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।